जीफांग आप डाउनलोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री दुआ अब तुम्हें इस घर में कोई कुछ नहीं कहेगा तुम्हें याद है ना मैंने तुम्हें क्या करने को कहा था जा रुक अपना असली रंग तुने दिखाई दिया ना इम्मात कैसे हुई तेरी मुझी और खासकर चाहत को ये कहने की कि हमारी बच्ची से दूर रहे इसने हमेशा दुआ की घर बुरी आदत को बढ़ावा दिया है ताकि ये उसकी नजरों में अच्छी मा बनी रहे आज ये औरत इतनी हिंबस के साथ बोल रही है कि हम अपनी बच्ची से दूर रहे इस दोखे बाद ओरत को मैं चोड़ू गा ने दोखे की बात आपके मुझ से अच्छी नहीं लगती निलकंड जी इस घर में अगर किसी के साथ धोका हुआ है ना तो वो मेरे साथ आपके परिवार वालों की वज़े से मेरे बबबा की जान गई हमारी सारी जमिन आप लोग आप लोगों में सिर्फ मेरा इस्तुमाल किया है मुझ पर उंगली उठाने से पहले आईरे में आप अपने आपको देखिए तो आपको एक धोके बाद मतलमी और पथर दिल इंसान नदर आएगा लगता हुआ है कबरदार चुब मेरे शोहर के क्ला एक भी लवज निगाला मैंने तुम्हें अपनी बहन समझा था और आज तुम मुझ से मेरी बेटी को चीन रही हो ऐसे देख पाउंगी मैं एक ही चक्षे निचे मेरी बेटी तुम्हे मा बुलाएगी कैसे देख पाउंगी एक ही घर ऐसा नहीं होगा क्यूंकि आज ही मैं दुआ को यहां से लेकर दुआ कर जाएगी मैं देखता हूं तु दुआ को कैसे लेकर जाएगी मेरी बच्ची का मामला है देखता हूं तु कैसे बाहर निकलती है मैं भी देखता हूं तुम मेरी बेटी को कैसे लेकर जाती हो बढ़ाओ अपने कदम आगे आओ क्या हो गया एक मा होने के नाते अलगनंदा दुआ को अपने साथ लेकर जा सकती है और आप में से कोई भी उसे रोक नहीं सकता आज इसकी मौत मेरे हाथों से लिखी है चानती थी मैं इसलिए अपने साथ वकील साहब को लेकर आई हूँ देख रहे हैं न आप ये आजमी अपने गुस्से पर काबू पा ही नहीं सकता और अभी अभी आपके सामने मुझे जान से मारने की धमकी दे रहा था देखिए अब कानूनी तोर पर अलगनंदा जी दुआ की मा हैं और वो अपनी बेटी के बारे में हर फैसला कर सकती हैं जिसने भी उन्हें रोकने की कुशिश की उन्हें जेल हो सकती हैं दुआ तुम मुझे भी छोड़के चली जाओगी तुम चली जाओगी तो मा कितना रोईगी दुआ वो तो बात खुश होंगी ना क्योंकि उन्हें मुझे देखना नहीं पड़ेगा और वैसे भी वो तो सिरफ तुम से ही प्यार करती है नहीं तुम गलत सोच रही हो मा पक्का अभी नीचे अल्गा मा से बिंती कर रही हो भी कि तुम्हें कहीं ना ले जाए दुआ प्लीज मच जाओ ना तुम्हारे इतने अच्छे भाई को छोड़के जा रही हो तो तुम्हारे बेना किसके साथ खेलूंगा प्लीज प्लीज दुआ अब समझ में आया मुझे कि ये किसकी जुबान बोल रही है इसकी चान मा लेकर रहूंगा चाहिए मुझे जेल को ना हो जाए तुम्हारे हैं तुझे ये लोग तरह सोच तुझे पुछ हो गया तो हम सब क्या होगा तरवारी ही इस लोग क्या होगा मैं बच्ची को घर से बाहर जाते में कैसे देख सकता हुए अज़ एक माह तुम्हारे सामने जोली फिला एक हड़ी है प्लीज मुझे मेरी बच्ची से दूर मत करो प्लीज अलग नंदा मुझे मेरी बच्ची से दूर मत करो मुझे दूआ से दूर नहीं गवनाए मुझे दूआ से दूर मत करो प्लीज अलग नंदा मत जाए नहां जाएगी तु दूआ को लेके वो इसलिए तुम्हारे पती देव मुझे उस दिन घर से धक्के मार के बाहर निकाल रहे थे सब स्वार्थी है सब ने अपने स्वार्थ के लिए मेरा इस्तमाल किया है लेकिन अब नहीं अब मैं भी आप लोगों के जैसे स्वार्थी बनना सीख गई हूँ मैं दुआ को आज ही आते लेकर जाओंगी अलकू कास तु जो कदम उठा रही है सालों पहले मैंने उठाया होता तो इस घर में मुझे नौकरों की तरह काम नहीं करना पड़ता तु जालकू जहां तुझे खुशी मिलती है न रहने में वहीं जाके रह जल्दी करो अलकू नंदा अब इन लोगों का शोर मुझसे बदाश्च नहीं हो रहा है चलो दुआ दुआ बेटा आजाओ दुआ रुक जाओ दुआ रुक जाओ दुआ रुक जाओ ना दुआ दुआ बेटा फिनन ने लिभू असे दूर मच्छाओ प्लीज रुक जाओ दुआ अभी तुआ कितने पाट सिखाने हैं तुछी दुआ अपने दादू के शिक्षादूरी छोड़ के चली जाएगी दुआ तुआ तुम मझे छोड़ कर जाएगी तुझे मेरे हाथ के ब्रेकवास नहीं पसंदा ना तुम मैं तेरे लिए पीजा बनाओगा बर्गर बनाओगा तुखाएगी ना पीजा बर्गर दुआ बिटा चलो गो प्रेश तुम युज्ज़ प्रेश युज़ टूपके हम दौनों में जो बच्छान हो कंसा है थे फ्रेश तुम्हें तुमारी अलुका माँ के साथ जादा सुकून मिलता है जादा सुकून मिलता है और मेरी जान में तुझे रोकोगी दे, लेकिन उससे पेड़े. अमें इसने बना नहीं नहीं आती है ना? तो अपने अब्दुर टेड़ी पोपने साथ पिकर जाओ. अब्दुर टेड़ी पोपने साथ पिकर जाओ. चलो, बेटा. चलो, वालका. आप. वाल! जी फाइव अप टाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिलकुल फ्री.